हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आए हैं। जो भी BTSC JE के स्टूडेंट है उन सारे स्टूडेंटों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि कल के धरना में क्या कैलकुलेशन निकल के आया वो सारे कुछ हमने बताने वाले हैं हम इस वीडियो में, क्योंकि आपके पेपर के कटिंग के माध्यम से हम सारे कुछ आपको बताने वाले हैं जो कि पेपर में दिया गया है। आप लोग पेपर में देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि क्या कुछ दिया गया है और आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप लोगों के ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग इसमें सारा कुछ दिया गया है। तो हम लोग जानते हैं कि इसमें क्या कुछ लिखा गया है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि इसमें क्या कुछ दिया गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं और आप भी पेपर में पढ़ सकते हैं, पॉलिटेक्निक छात्रों ने किया प्रदर्शन। जैसे कि हमने आपको बताए थे कि 12 को प्रदर्शन होने वाले हैं और आज ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कह सकते हैं कि सचिव महोदय के बीच में बात होने वाले भी है। तो देखते हैं इसमें क्या कुछ मांगे रखी गई है स्टूडेंट के स्टूडेंट के माध्यम से। अपनी मांगों के समर्थन में पॉलिटेक्निक के छात्रों ने प्रदर्शन किया। छात्रों का कहना है कि प्रदेश के सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज के छात्रों के साथ अन्याय हुआ है। कह रहा है कि जो पॉलिटेक्निक के जो सरकारी कॉलेज के छात्र है उनके साथ अन्याय हुआ है, क्योंकि आप सबको पता है कि प्राइवेट वाले को भी 40% का आरक्षण दिया गया। क्योंकि स्टार्टिंग में जब यह नियम लागू किया गया था सरकार के द्वारा, तो उसमें सिर्फ बोला गया था कि बिहार के गवर्नमेंट इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेज को ही 40% का आरक्षण दिया जाएगा। लेकिन इस वैकेंसी में जो BTSC JE का वैकेंसी है उसमें 40% कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के माध्यम से उसमें 40% में प्राइवेट वालों को भी ऐड किया गया। तो उसी को लेकर कह रहा है कि जो प्रदेश के सरकारी छात्र है, पॉलिटेक्निक के सरकारी कॉलेज के छात्र है, उनके साथ अन्याय हुआ है। उसके बाद बोला है कि अंक अंक आधारित चयन प्रक्रिया के कारण छात्रों में परेशानी बढ़ गई। तो वही अंक पे जो आधारित चयन प्रक्रिया है उसके कारण ही उस सारे स्टूडेंटों को क्या हुआ कि परेशानियां हो रही है। तो उन सारे स्टूडेंटों को मांग है, उससे तो ज़्यादा परेशानियां नहीं है। जो मेन बात है, जो मेन मांगे थी उसको सो हम आपको बताने वाले। उनकी मांगे हैं कि काउंसलिंग के बाद नियमानुसार सीटों को ध्यान में रखते हुए मेधा सूची प्रकाशित किए जाए। कह रहा है कि काउंसलिंग के बाद जो मेधा सूची तैयार किए जाएंगे वो कह रहा है कि सूची को ध्यान में रख, सीट को ध्यान में रखकर मतलब मेधा सूची तैयार किया जाए, न कि आप पोस्ट भी दे दीजिए। क्योंकि पिछले पिछले बार जो मेरिट निकाला गया था उसमें क्या हुआ था कि मेधा सूची में ही पोस्ट भी दे दिया था, दे दिया गया था कि आपको यह पोस्ट यहाँ पे यह पोस्ट आपको मिला है। लेकिन इसमें बोला है कि पहले मेधा सूची तैयार करिए, उसके उपरांत मेधा सूची जारी के बाद मेधावी मेधावी छात्रों को विभाग आवंटन कीजिए। कह रहा है पहले मेधा सूची जारी करिए, उसके बाद जो जिसको अच्छे मतलब कह सकते हैं मेधा सूची में अच्छे मार्क है वो उसको उस अनुसार से विभाग आवंटन करिए। क्योंकि पिछले बार हुआ था ये कि जिसको अच्छे मार्क नहीं था उसको भी अच्छे कह सकते हैं कि विभाग आवंटन हो गया, जैसे कि रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट है तो वो थोड़ा अच्छा डिपार्टमेंट है, जैसे लघु जल संसाधन विभाग है तो उससे ये थोड़ा अच्छा है। तो इस इस कारण से सारे स्टूडेंटों का जो मांग था कि पहले मेधा सूची उसके उपरांत मेधावी छात्रों को सीट आवंटन के लिए, क्योंकि इसमें फर्जीवाड़े के बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं होंगे। तो यही खुशखबरियाँ थी आपके लिए। तो इसके अनुसार लगता है आपका रिजल्ट अब बहुत जल्द तो आने ही वाले हैं, अक्टूबर में आपका रिजल्ट आ ही जाएंगे। तो देखते हैं आज जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होने वाले हैं सरकार के सचिव और जो आपके आयोग के सचिव है, तो उनके बीच क्या कुछ निकल के आते हैं, हम वो सारी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक के लिए इतना ही।